जब भी मैं घर से निकलता हूं मेरा ध्यान अक्सर इन चेहरों पर जाता है बूबूडे चाचा आस लगाए बैठे हैं कि उसकी टोकरी के चार-पांच दरजन केले आज किसी तरह बिख जाए धनिया मिर्ची की अपनी चोटी सी जाइदाद लिए वो बाबा इस सोच में डूबा है कहीं बिकने से पहले खराब ना हो जाए ट्राफिक सिगनल के लाल होने पर आँख में आसू छिपाती हुई वो बेहन कोई उसकी चोटी सी माला खरीद ले भाई साब दस रुपे का है ले लो न प्लीज वो इडली वाले अन्ना ब्रेड वाले भाई साब फल वाले अंकल यह सब हमारी जिंदिगी का कहीं न कहीं हिस्सा बन चुके हैं यह लोग इमानदारी से काम करते हैं और बहुत मेहनच के बाद भी दिन का पचास उर्पया तक नहीं कमा पाते हैं अपने परिवार के साथ इन्हें भूखे सुना पड़ता है लोगडाउन और बारिश में तो इनका धंदा जैसे खतम ही हो चुका है दोस्तों क्या हम सब मिलकर इनके लिए कुछ कर सकते हैं अपने आप से ये वादा कीजिए कि हम इन लोगों का एक दोस की तरह ख्याल रखेंगे इन्हें नजर अंदाज नहीं करेंगे हम कोशिश करेंगे रोज किसी एक का दर्द कम कर सके कभी कभी हमारी जरुरत नहीं पर उनकी जरुरत का ख्याल रखेंगे उनकी थोड़ी सी आमदनी करवा देंगे जब हम सब मिलकर ये जिम्यदारी लेंगे तो शायद हमारे देश में कोई भूखा नहीं रहेगा जय हिमा